Even ladies in tier two, tier three cities are aspirational. सपने किसके नहीं होते हैं, और अगर कोई चीज़ उनको ऑब्स्ट्रक्ट करता है तो वो मिथ होता है, तो वो अजम्पशन होता है। अजम्पशन उनके इन लॉज का, अजम्पशन उनके हस्बैंड का, और कहीं पे उनके खुद के फियर्स एंड इनसिक्योरिटीज़ कि मैं नहीं, मुझसे ये नहीं होगा, शायद मुझसे वो नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने टीवी पे जो देखा है वो बहुत ही ग्लैमरस देखा है, ये तो बहुत अच्छा है, बट वो लड़की जो टीवी के रैम्प पे चल रही है वो आपकी ही जैसी है।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में बेहद इंस्पायरिंग पर्सनालिटी मौजूद हैं। ये 2016 मिसेस इंडिया इन्होंने जीता और ये फाउंडर है मिसेस इंडिया इंक की और एक एजुकेशनिस्ट भी हैं। So please welcome Mohini Sharma ji on our show.
Thank you so much, YSR, for having me here. It's an absolute honor and I'm so looking forward to this.
So how it started, Mohini? किस कब आपको लगा कि मुझे आ, एक entrepreneurship की जर्नी में जाना है, इसका सीड कैसे रखा गया?
मुझे ऐसा लगता है कि जब हम शुरुआत करते हैं तभी हमारी प्लानिंग पूरी सेट नहीं होती, प्लानिंग रेडी नहीं होती।
ट्रू,
तो जब मैं शुरू कर रही थी मुझे ये नहीं पता था कि मैं एंटरप्रेन्योरियल जर्नी में अपने पहला कदम रख रही हूँ, पर एक पैशन था मेरा, एक सपना था जो मुझे खींच रहा था, और वो सपना था भारत को मिसेस वर्ल्ड का क्राउन दिलाना।
क्या बात है।
तो ये सपने के पीछे जो, जो छोटा बच्चा कैसे किसी चीज़ के पीछे भागता है, तो वैसे मैं ये सपने के पीछे भागती चली गई। मेरा जो पैशन था, मेरा जो डिज़ायर था, वो मुझे खींचता ले गया और आज मैं यहाँ पर ख़ुद को एज एन एंटरप्रेन्योर देख रही हूँ। तो बस शुरुआत एक प्यास से हुई, एक सपने से हुई, एक उत्सुकता से हुई।
और आई थिंक वो सपना पूरा भी कर लिया अब तो आपने।
<laughs> वो सपना पूरा हो गया है 2022 में। सरगम कौशल जो हमारी 2022 की मिसेस इंडिया रही है, वो मिसेस वर्ल्ड का ताज इंडिया के लिए आई है 21 साल बाद। This was like an impossible dream. हमने um, ऐसे नहीं कहूँगी सोचा भी नहीं था, क्योंकि सोचा था इसलिए ये जर्नी मैंने सेट की है, पर तैयार थी शायद मैं हारने के लिए। 2016 में हारी, 17 में फिर से हारी मेरी दूसरी कंटेस्टेंट के साथ जिसको मैं देख रही थी, जो कम्पीट कर रही थी। अ, 2019 में डॉक्टर राशि जैन थी जो मिसेस इंडिया की विनर थी, उसको मैं लेकर गई, वो हारी, उसके पीछे मैं हारी। फिर 20 में नवदीप कौर थी जो मिसेस इंडिया के विनर थी, जो फिर से वर्ल्ड के लिए गई। फिर मैं वापस से तीसरी बार हारी नवदीप कौर के पीछे। और सरगम कौशल के समय जज्बा पूरा था, होप्स बहुत हाई थे, पर कहीं पे प्रिपेयर्ड भी थी मैं कि अगर फिर से हार गए तो कोई बात नहीं, हम फिर से आएंगे, यहाँ गिव अप नहीं करेंगे।
हाँ। क्या बात है।
शायद वो सोच जो नेवर गिव अप एटीट्यूड था वो लेता चला गया। And when Sargam Kaushal won, I think so far it has been the happiest moment of my life. I have cried like baby.
जो आपकी खुद की भी जर्नी रही, आपने मिसेस इंडिया जीता एंड then आप बता रहे थे मुझे मिसेस वर्ल्ड के लिए भी आप गए थे, तो क्या वहाँ पे इस सपने का सीड रखा गया था?
जब मैंने मिसेस इंडिया की तैयारी शुरू की थी 2016 में, इंटेंशन यही था कि मिसेस वर्ल्ड में कम्पीट करना है, इंडिया का फ्लैग लेकर उस स्टेज पर चलना है और ख़ुद को एज अ इंडिया सुनना है।
क्या बात है।
तो वो मेरा ड्रीम था जिस वजह से मैंने मिसेस इंडिया के लिए एनरोल किया। तब तो मुझे ये भी नहीं पता था कि मैं मिसेस इंडिया भी जीत पाऊँगी कि नहीं जीत पाऊँगी।
ओके।
काफ़ी डर था, नर्वसनेस थी, क्योंकि इतना बड़ा प्लेटफॉर्म ज़्यादा देखा नहीं था मैंने बचपन से। पर नसीब में लिखा था, मेहनत पूरी की थी मैंने। तो जब मिसेस इंडिया का ताज जीता मैंने, तब जहन में एक ही चीज़ थी कि अब वर्ल्ड लेकर आना है।
क्या बात है।
और बाकी तो हम मिस इंडियाज़ को देख के काफ़ी इंस्पायर होते रहते थे। हमारे इतने ज़्यादा रोल मॉडल्स रहे हैं, ऐश्वर्या राय रही है, सुष्मिता सेन रही है। तो कहीं पे ये जो रोल मॉडल्स हैं इंडिया के दिग्गज जो हैं, प्रियंका चोपड़ा जो आज इंटरनेशनल लेवल पे काम कर रही हैं, इन्होंने बहुत सारी लड़कियों के मन में बहुत सारे सपने बोए हैं। तो बस उसी राह पे चलती गई मैं। और जब वर्ल्ड के लिए गई, मेरी तरफ से मैंने पूरी तैयारी कर ली थी, पर डेफिनेटली वो तैयारी कहीं कम थी, क्योंकि अगर वो पूरी तैयारी सही में होती तो शायद वर्ल्ड का क्राउन 2016 में ही इंडिया में आ चुका होता।
क्या बात है।
पर तैयारी कहीं कम पड़ गई थी और वो जो प्यास थी मेरी, वो जो उत्सुकता थी मेरी समझने की कि कहाँ हम कम पड़ गए, इंडिया कहाँ कम पड़ गया।
राइट।
मैं मेरे पे कम और इंडिया पे ज़्यादा ले रही थी। कारण क्योंकि मैं miss india को बहुत सारे जीतते हुए देख रही थी, जहाँ मिसेस इंडिया का क्राउन कहीं नहीं आ रहा था, कोई इंटरनेशनल क्राउन नहीं आ रहा था। तो इतनी बात पक्की थी कि कमियाँ बहुत सारी हैं मिसेस सेगमेंट में। और जब मैं खुद उस दरिया में डुबकी लगा कर आई, तब मुझे पता चला कि क्या-क्या कमी है। अब वहाँ पे मेरे पास दो रास्ते थे, या तो मैं मूव ऑन कर लूँ इस हार से और अपनी लाइफ के साथ कैरी फॉरवर्ड कर लूँ, कैरी ऑन कर लूँ, या फिर मैं वहीं पे अटक जाऊं और उसी में बोलते ना सुलगती रहूं, सल करती रहूं। मैं अटक तो गई थी, मैं झूठ नहीं कहूँगी, मुझे बहुत दुख हुआ था, पर शायद घर वालों की सीख, माँ की सीख ऐसी थी कि जब मैं उस दुख दर्द में थी तब मैं कमियां निकालती गई, निकालती गई, निकालती गई, निकालती गई, और तब मुझे पता चला कि ये कमी सिर्फ मेरे में नहीं है, ये जो अगली लड़की जाएगी ये कमियां उसमें भी होंगी। और जब मैं कमी की बात करती हूँ तो मैं ट्रेनिंग, ग्रूमिंग, हम पेट से ये सारी चीज़ें नहीं सीख कर आते हैं। चाहे किसी को एथलीट बनना हो, चाहे किसी को miss world बनना हो, चाहे किसी को मिसेस वर्ल्ड बनना हो, there are lot of training, lot of new skills that we have to inculcate. And I could understand all these areas where the workings is needed.
Okay.
Confidence इसलिए भी था क्योंकि यहाँ पर मैंने देखा कि miss india जीत रही तो इंडिया में कैपेबिलिटी है, ये बात पक्की थी। तो जब मुझे मेरी लिस्ट मिल गई फ्लॉज की, लूप होल्स की, अब वही वापस से दो ऑप्शन था, या तो वो लिस्ट को बाजू में रखो और अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाओ, या फिर उस लिस्ट पे काम करो और आने वाली जनरेशन के लिए रास्ता साफ करो।
तो आज जब आप कनेक्ट द डॉट्स करती हैं तो आज जो भी आप अचीव कर रहे हो, डू यू थिंक कि वो जो मिसेस वर्ल्ड वाली फेलियर है, वो जो आपने वहाँ पे लूज़ किया, कितना इम्पोर्टेंट रोल अदा किया उसने आपको आज जो आप हो उसे शेप करने में?
मुझे तो ऐसा लगता है कि वो फेलियर ने मुझे मेरी लाइफ का पर्पस दे दिया।
ब्यूटीफुल.
जितना बड़ा लाइफ का आपका फेलियर है उतना बड़ा रास्ता आपको देकर जाएगा, ये बात पक्की है। मैंने लोगों को बोलते हुए सुना है कि अगर दरवाज़ा बंद होगा तो खिड़की खुलेगी, नहीं दरवाज़ा बंद होगा तो दस दरवाज़े और खुलेंगे, मैं तो बोलती हूँ, क्योंकि मैंने खुद ने पर्सनली वो एक्सपीरियंस किया है। um, शायद अगर मैं मिसेस वर्ल्ड बन जाती, सेटिस्फाइड होती, एक साल अपना रेनिंग पीरियड खुशी खुशी निकालती, वर्ल्ड ट्रैवल करती और आने वाली लड़की को ट्रेन करती, जितना हो सकता है रास्ता दिखाती और मैं मूव ऑन कर लेती। शायद ये पूरा जो प्लान होता शायद शायद मेरे दिमाग में उस समय नहीं आता, क्योंकि जो पेन होता है वो पेन आपके लिए आपके बहुत सारे दिमाग के सेल्स खोल देता है।
Pain unlocks purpose.
Very well said, very well said. I also say to my girls when they lose that you have to accept failure. You cannot run from failure. But don't settle with it. There is a difference between accepting and settling.
True.
Accept it, live it, cry. मैं बोलती हूँ रो, दस दिन रो लो, क्योंकि जब तक आप उसे फील नहीं करोगे तब तक उससे उभरोगे नहीं।
यस.
और जब उभरोगे तब आपकी न्यू पर्सनैलिटी दिखेगी, मंजी हुई जो पर्सनैलिटी होगी वो तब दिखेगी।
राइट.
बट आप सेटल हो जाओगे तो फिर शायद आप एक्सेप्ट कर लोगे कि यही मेरे नसीब में था, शायद मैं इससे आगे कुछ बढ़ ही नहीं सकती, कर ही नहीं सकती, और काफ़ी लोग पीछे हट जाते हैं।
True, true. और इनफैक्ट There are two kind of acceptance, right? One acceptance जो आपने कहा कि एक जो सेटल वर्ड जो आपने कहा, that is called passive acceptance. Passive acceptance में क्या होता है दैट आपने बस कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया कि मेरे नसीब में लिखा था, मेरे शायद क्राउन है ही नहीं नसीब के अंदर, और आप कुछ ना तो उससे सीखे ना आप उससे रिबाउंड किए, कुछ नहीं किया, यू जस्ट पैसिवली एक्सेप्टेड। ये आपको कुछ समय के लिए साइकोलॉजिकल कंफर्ट दे सकता है, ठीक है, बट इस सिचुएशन से आपको एक बेहतर इंसान बन के नहीं निकालेगा। और सेकेंड है डायनामिक acceptance. डायनामिक acceptance में you don't reject your reality, कि आप अपनी रियलिटी को रिजेक्ट नहीं करते हैं, you completely embrace it. Inclusion, dynamic acceptance is about inclusion, that you include it as a part of your reality and then you learn your lesson and then you take some action about it. So, so what you did is basically dynamic acceptance, and, uh, you are teaching people as well, so that's, that's a good thing,
Your questioning personality is also important, questioning mind is important. आपने जो कहा कि जब वहाँ से निकलना होता है, where you have to be a better personality, also in that acceptance phase you have to continuously question, which I feel I did and I have seen girls doing.
right?
कहाँ कम पड़ी, कहाँ हम रह गए पीछे, क्या हमने कम कर दिया, और उनके जब जवाब मिलते हैं तो वो आपको सिर्फ पैजेंट जर्नी में नहीं बट काफ़ी टाइम आपकी ओवरऑल लाइफ को भी ट्रांसफॉर्म करते हैं, क्योंकि हम ऐसे ऐसे फ्लॉज हमारे आइडेंटिफाई करते हैं।
So true,
मैं बोलती हूँ कि pageant journey is a self journey for females, because when they stand and when they see seventy contestants, तो सेवेंटी कंटेस्टेंट्स जब वो देखती हैं तो हर एक कंटेस्टेंट उसके अंदर का एक इनसिक्योरिटी जगाता है।
true,
इसके बाल अच्छे हैं, इनडायरेक्टली आप बोल रहे हो मेरे बाल ख़राब हैं।
uh,
इसकी स्किन अच्छी है, इनडायरेक्टली आप बोल रहे हो मेरी स्किन ख़राब है।
true, true,
ठीक है, आप तारीफ़ कर सकते हो, बट अगर आप किसी फियर के साथ वो कॉम्प्लीमेंट दे रहे हो तो कहीं पे आप अपने में वो कमी ढूंढ रहे हो। सो, मैं बोलती हूँ कि आपकी पैजेंट जर्नी एक self-discovery की जर्नी है। The day you think I am the best, she is also good in her area, but I know I am the best, I am the unique. That's when you have completed your journey, and that's where it really doesn't matter if you won the crown or lost the crown, because you've won the pageant journey, you've won the life journey.
so true.
And this is what helps in all other areas of your life.
So when you were starting, um, like generally in India, uh, parents का कितना सपोर्ट रहा आपको और आपके एनवायरनमेंट से कितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आया? स्पेशली दो जर्नी आपने की है, पहले अपनी individual as a Mrs India and then I think entrepreneurship में तो फुल सपोर्ट रहा होगा बिकॉज तब तक आपने कुछ प्रूव किया था, बट वो जो इनिशियल पार्ट था, did you feel any resistance?
<laughs> Oh. Yes, I did. I won't lie.
My dad belongs from Haryana background and इससे ज़्यादा मुझे लगता है बोलने की ज़रूरत नहीं है। <laughs> तो डैड हरियाणा में ही पले बड़े हैं और हमारे यहाँ लड़की छोरी ऐसा नहीं करती, छोरी वैसा नहीं करती, बड़ाई भी हो गई तो बहुत बड़ी बात है पूरी, ऐसे बैकग्राउंड से मैं हूँ।
ओके, right,
पर उसी के ऑपोजिट मम्मी बॉम्बे की बॉर्न एंड ब्रॉटअप है। She is double M A B Ed, she was a principal with the government school, she exactly knew the value of education, she exactly knew what women are capable of.
true,
So मेरी मॉम का सबसे बड़ा सपोर्ट रहा है और आज तक मेरी मॉम का इनक्रेडिबल सपोर्ट रहा है, इनक्रेडिबल, सोच के बाहर। मैं शब्दों में नहीं बयां कर सकती। आज भी बिजनेस में कभी अप्स एंड डाउन्स आ जाते हैं, mom is there to sit and listen, and the moment I speak to her I think things just subside, सब कुछ एकदम ऐसे लग जाता है कि नेग्लिजिबल है, कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है।
right,
So coming back to your question कि अपना स्ट्रगल रहा है मेरा, और डैड ने कभी अलाउ नहीं किया।
right,
I always wanted to participate in Miss India, but father was never okay with it. And then when I opted for this journey, he accepted because उनको भी पता है कि एक एज के बाद आप ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस नहीं डाल सकते बच्चों। एंड देन जब बिजनेस स्टार्ट हुआ, अब dad belongs from a business background,
right,
तो थोड़े बहुत हेजिटेशंस थे, बट uh, जब नाम होना शुरू हुआ इंडिया में, सोसाइटी में, कम्युनिटी में, then they are very proud,
then they are proud, they are the happiest then, right? <laughs> Yes.
then they are very proud, and I am glad that I could make them proud. I am glad that girls like me, my pageant winners, my contestants are opening path for new generation girls. We are setting standards. We are proving that girls are capable of many other things even after getting married.
So as a woman entrepreneur, आप क्या ऐसे यूनिक प्रॉब्लम्स देखती हैं जो कि टिपिकली वुमेन entrepreneurship में ही आते हैं? मतलब एज ए मेल आप entrepreneurship में जा रहे हो तो वो देखने नहीं मिलेंगे, लेकिन आपकी जर्नी में आपको देखने मिले हो।
वैसे तो मैं काफ़ी फेमिनिस्ट हूँ और इस पे मैं शायद ज़्यादा जस्टिफाइड आंसर ना दे पाऊँ, क्योंकि मुझे पहले भी काफ़ी uh, मेरी टीम मेंबर्स पूछते हैं कि आप being a boss you interact with lot of men outside, And uh, there must have been lot of hesitation. Now the background where I have born and brought up, I, it is a male-dominated background.
Yes.
So now when I step out in the business world and I see male domination, it doesn't surprise me, first of all, because it, there's nothing new to me.
Okay.
I would say, in a way, I got habituated with it and I know how to tackle it.
Okay.
The only reason I've been able to tackle it because I've accepted it. मुझे पता है, I, it doesn't surprise me, it doesn't upset me. ना ही वो मुझे ट्रिगर करता है कि ये ऐसा क्यों है, वो ऐसा क्यों है, वो ऐसा क्यों है. This is how it has been. Um, I notice when men becomes extra gentle, extra caring, extra comforting. I notice that and I really appreciate that. Now, to be honest, you've been very kind.
Okay.
Since I've met you, you've been exceptionally great personality. And such personality leaves a mark.
Thank you. Right.
Women were taken lightly few years back. The ideas, the concept, the proposal that they used to bring on table, जो भी वो proposition लाती थी वो काफ़ी lightly लिया जाता था और इतना preference नहीं दिया जाता था। Whereas आज बहुत सारी ladies ने बहुत example set किए हैं, इस वजह से हमें इतनी difficulty नहीं होती है। इसका मैं यही आंसर दूंगी।
काफ़ी सारे रोल्स में आपको रहना पड़ता है, ठीक है, पर्सनल लेवल पे भी, प्रोफेशनल लेवल पे भी। So how do you manage that? उन सभी रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को आप कैसे मैनेज करती हैं? क्योंकि कई बार मेल के साथ में एक एडवांटेज होता है कि अगर उसको एक रोल मिला है कि बाहर का रोल मिला है तो he is only living that one role, उसमें उनका मेहनत है जो भी है। But as a woman I have seen many of my students are women as well. So I've seen even if they are succeeding, still they have their own challenges because uh, आप एज अ वुमेन अगर एंटरप्रेन्योर भी हैं तो जो फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो आपसे फिर भी एक्सपेक्ट की जाती है। तो did you feel that challenge और you did not have that kind of environment at your home?
I had that challenge and uh, with time I have also understood pageantry journey ने हमें सिखाया है कि जितना हम हमारी फेमिनिन एनर्जी पे काम करेंगे उतनी ही सारी चीज़ें अपने आप सेटल होने लगेंगी। If I try to be masculine, I will face issue. I am born female and I have to embrace my female energy. When I say feminine energy, feminine energy is more of receiving. I can't be doing, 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 doing everywhere.
Right.
And that's where society also gets offended when woman does a lot.
Okay.
Now, when I say we don't need to do a lot, doesn't mean that we are not working for what we want.
We have a very feminine energy has a very different way of inviting things. We carry that energy, we carry that aura. And the reason I'm able to explain this is because we are in the pageant industry where female energy, where feminine energy dominates. So yes, masculine energy is needed to an extent.
Right.
And this has also helped me to excel in a spiritual realm, which has um, improved my overall personality, where I don't try to do things, extra effort नहीं डालती. I accept reality. If it's meant to happen, it will happen. तो जब challenges आते हैं तो I do accept it कि हाँ ठीक है ये challenge है, and then I take a back seat. I don't dive into it.
Lovely.
I don't try to fix things. I don't know. Things will settle. वो अपने आप होता है. You just have to be in your highest divine power.
Yes, I think जो आपका गिफ्ट है आप उसी पे, उसी को एम्पावर कर रहे हो, राइट?
Actually, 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 सबके अपने स्ट्रेंथ होते हैं, तो जितना वो अपने स्ट्रेंथ पे काम करेंगे उतनी उनकी जर्नी ईजी होती है।
इस industry को लेकर के कुछ अगर आप बाहर देखें तो is there any myth about the industry? जब सपोज कोई न्यू कमर है जो इसमें आगे बढ़ना चाहता है या एज अ पार्टिसिपेंट आगे बढ़ना चाहता है, तो क्या चैलेंजेस आपने देखे हैं जो पार्टिसिपेंट्स फेस करते हैं ज़्यादातर, क्या ऑब्स्टिकल्स वो फेस करते हैं और मिथ क्या-क्या है industry को लेके?
बहुत सारे मिथ हैं, एंड I think आपका जो प्लेटफॉर्म है वो इस तरीके से ये मिथ को डीकंस्ट्रक्ट करता है, क्योंकि हम एक बहुत ही साधारण भाषा में बात करते हैं जो टीयर टू और टीयर थ्री सिटी के लेडीज़ को, जेंट्स को समझे।
ट्रू,
जो भी industry अनटैप्ड होती है या अनएक्सप्लोर्ड होती है उसी के बारे में Myths ज़्यादा होते हैं।
true,
And I'm glad that, you know, we have taken this topic up and we are talking about this because even ladies in tier 2, tier 3 cities are aspirational. सपने किसके नहीं होते हैं, और अगर कोई चीज़ उनको ऑब्स्ट्रक्ट करता है तो वो मिथ होता है, तो वो अजम्पशन होता है।
सबके हैं, यस।
अजम्पशन उनके इन-लॉज का, अजम्पशन उनके हस्बैंड का, और कहीं पे उनके खुद के फियर्स एंड इनसिक्योरिटीज़ कि मैं नहीं, मुझसे ये नहीं होगा, शायद मुझसे वो नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने टीवी पे जो देखा है वो बहुत ही ग्लैमरस देखा है, ये तो बहुत अच्छा है, बट वो लड़की जो टीवी के रैंप पे चल रही है वो आपकी ही जैसी है।
हाँ,
छत्तीसगढ़ से भी विनर रही है, इंदौर से भी विनर रही है, रायपुर से भी विनर रही है, जम्मू कश्मीर से भी विनर रही हैं, ज़्यादातर यहीं से रही हैं हमारी विनर। दिल्ली और मुंबई की तो इक्का दुक्का ही रही हैं। विंग कमांडर भी विनर रही है, गायनोकोलॉजिस्ट भी विनर रही है, हाउस वाइफ भी विनर रही है, टीचर भी विनर रही है।
क्या बात है,
ये जो हमारी विनर्स हैं वो ट्राई करती हैं ऑडियंस से कनेक्ट करने का, ताकि हम ये मिथ ब्रेक कर सकें। और ये मिथ यही है कि मुझसे नहीं हो पाएगा, मुझसे रैम्प वॉक नहीं हो पाएगा, मुझसे कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगा, मैं स्टेज की ऑडियंस को नहीं फेस कर पाऊँगी, ज़्यादा से ज़्यादा कुछ भी नहीं तो मैं मेरे इन लॉज को नहीं समझा पाऊँगी कि मैं कितनी केपेबल हूँ।
that's a big thing.
वो सबसे बड़ा चैलेंज है।
Yes,
मैं मेरे हस्बैंड को नहीं समझा पाऊँगी। तो और इन लॉज को यही लगता है कि वो industry में पता नहीं हमारी बेटी से, हमारी बहू से क्या करवाएंगे,
<laughs>
कहाँ ले जाएंगे।
तो वहाँ तो मतलब अकेले ट्रेवल करने देना, ट्रेवल करने देना भी एक बड़ा इशू है। फिर कपड़े उनके लिए बड़े इश्यूज हैं। So so many things are there.
But being Mrs segment, there are lot of things that we take care of because we are representing India. India is a country of tradition, culture, and I think it's our responsibility to carry that tradition and culture. Also, I believe that females are the one who should carry this. That's the strength of feminine, another strength of feminine energy. We carry the family values, we carry the culture and tradition of India, and, um, we are also responsible to represent millions of married Indian women on that stage.
Big responsibility as
बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी। स्विम सूट के राउंड होते हैं और जहाँ पे कंपलसरी होता है वहाँ पे लड़कियाँ पहनती भी हैं और काफ़ी लड़कियों ने पहली बार भी पहना है।
well. <laughs>
मुझे कुछ दिन पहले ही मैसेज आया था, मैम स्विम सूट पहनना पड़ रहा है <laughs> एक विनर का। तो मैंने मजाक में बोला आदत नहीं है तो घर पे पहन के घूमना शुरू कर लूँ, आदत हो जाएगी तो कॉन्फिडेंस आएगा। मैंने क्या मैम आप तो मजाक कर रहे हो।
Right, उस डिस्कम्फर्ट के अंदर फिर कॉन्फिडेंस को कैरी करना, तो how do you do that? Means आप तो ट्रेन भी करते हैं, right? You have training institute as well.
मतलब हमारे ट्रेनर्स हैं, but then I supervise the complete training.
Yes, तो what is the solution to this? Like आपने बहुत अच्छे से कहा कि हस्बैंड हो सकते हैं, इन लॉज हो सकते हैं, खुद की इनसिक्योरिटीज हो सकती हैं। So how do you help them to overcome those obstacles?
God only help those who help themselves.
हाँ,
First of all, person like me, I am just a medium here, मैं सिर्फ एक ज़रिया हूँ। और उनका जो पैशन और डिज़ायर होता है इंडिया को रिप्रेजेंट करने का पैशन, वर्ल्ड टाइटल लाने का पैशन, उस पर हम थोड़ी थोड़ी घी डालते रहते हैं वो फायर में। और जहाँ वो हमारा काम है सिर्फ, जैसे जैसे हम थोड़ी घी डालेंगे आग बढ़ेगी, आग बढ़ेगी, एक नई पर्सनैलिटी उभरेगी
यानी फायर खुद की होना ज़रूरी है पहले,
और यही हमारी विनर हम उठाते हैं। तो सब पूछते हैं आप अपनी विनर कैसे सिलेक्ट करते हो, खूबसूरत तो ये भी थी पर ये नहीं जीती, पर्सनालिटी तो इसकी भी स्ट्रांग थी पर ये नहीं जीती।
राइट?
और तब हम बोलते हैं कि हम वो एनर्जी और ऑरा ढूंढ रहे हैं जो खुद को नहीं, जो सोसाइटी को भी बदलने की हिम्मत रखे।
खुद को तो हमने बहुत लोगों को देखा जो बदल देता है, बट अपनी फैमिली, अपनी सोसाइटी, अपनी कम्युनिटी को भी चेंज, ट्रांसफॉर्म करने की हिम्मत रखे।
So true.
एक छोटा सा थॉट भी अगर शिफ्ट किया उसने तो भी बहुत, मुझे लगता है, बड़ा काम किया है।
सो ऐसे कुछ एग्जाम्पल आपने देखे जहाँ पे फैमिली में बड़ा रेजिस्टेंस था, still somebody was rebellion and they came and after they won everybody got happy and they accepted, ऐसी कुछ स्टोरीज हैं?
एक तो मैंने अपना ही बता दिया आपको।
हाँ, एक तो आपका खुद का हो ही गया। यस।
<laughs> और एक थी मेरी विनर, तो मुझे पता नहीं था ज़्यादा उनकी फैमिली बैकग्राउंड के बारे में। उन्होंने जब एक टाइटल जीता उसके बाद उन्होंने मुझे बताया कि उनके हस्बैंड का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है और इस वजह से वो इतनी निराश थी और इतनी अपसेट थी और उनका डिस्कनेक्शन होने लगा फैमिली से और हस्बैंड से, और इसलिए नया रास्ता ढूँढने के चक्कर में वो मिसेस इंडिया में आई।
ओके। ओके।
और यहाँ पर उनको इतना डिस्कम्फर्ट में कंफर्ट मिल गया, वो इतनी मेहनत करने लग गई दिन रात, क्योंकि जब ट्रेनिंग जो हम बोलते हैं वो इतनी आसान नहीं रहती है। इतना ज़्यादा उन्होंने खुद को झोंकना शुरू किया और वो पर्सनालिटी ऐसी हो गई कि हम उसको, कोई उसको पहचान ही नहीं पाया कि वो ऑडिशन के दिन कौन थी और वो आज कौन है।
Wow.
She she was beaming, she was inside out beautiful. And then after few months she is telling me now my husband is insecure. Now he keeps ringing me, कहाँ पर है, क्या कर रही है, कब आ रही है, कहाँ जा रही है।
<laughs> Wow.
तो मैं ज़ोर से हंसी, मैंने बोला देख लो तुम्हारा क्या मन है।
<laughs> ये जो आपने शिफ्ट, Personality shift की बात करी, तो क्या-क्या पैरामीटर्स आप देखते हैं apart from appearance and all, on what things you work, mindset पे कैसे आप लोग काम करते हैं, एटीट्यूड पे कैसे काम करते हैं?
माइंडसेट पे तो भी कैसे काम करना है इसकी टिप्स आपसे ही लेनी पड़ेगी मुझे।
<laughs>
मेरे दिमाग में वही चल रहा था कब से, बिकॉज वो हेड ऑफिस है, हेड ऑफिस पे आपने काम कर लिया तो सारे डिपार्टमेंट्स ऑन प्लेस आ गए। डेफिनेटली माइंडसेट पे इसलिए काम करना ज़रूरी है क्योंकि इंटरनेशनल कंपटीशन में इमोशंस बहुत ईजीली और बहुत जल्दी ऊपर नीचे होते हैं।
True.
One moment you are hyper happy, you are motivated, right second moment you are low in confidence, कोई चीज़ आपको दिख गई, किसी ने आपको कुछ बोल दिया, किसी कोई थोड़ा रेसिस्ट हो गया आपके साथ, and you have suddenly lost everything, and then all negative thoughts gush in your head कि नहीं मैं तो नहीं जीत पाऊँगी, मेरे छः महीने वेस्ट हो गए, मैंने इतना सब कुछ किया, यही जीतेगी वही जीतेगी, होता है। और females are known for over thinking. So एक काम और कंपोज्ड पर्सनालिटी मेंटेन करने के लिए थ्रू आउट द कॉम्पिटिशन Definitely your right mindset is very important. The way you work on your body personality, your appearance, the way you present yourself, तभी हम बोलते हैं कि ग्रूमिंग, ट्रेनिंग, आपकी अपीयरेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है।
Right. Right.
पैकेजिंग बहुत, पैकेजिंग ही अट्रैक्ट करता है किसी इंसान को। वहाँ पर आपका फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा काम हो जाता है। If your skin is glowing,
Right, क्योंकि first impression तो वहीं से आ रहा है। We, we philosophically we say that don't judge the book by its cover, but everybody judge the book by its cover.
I can't help it, आंखें दी है तो आंखों का हम ऐसे ही काम वो करेंगे।
<laughs> Yes, true, right,
Smile plays a very very important role in pageantry, very important. Your smile and your eyes. The moment you meet someone, यहाँ पर आपकी आधी बात हो गई सामने वाले। Then your body language, then your appearance and your energy, your communication, your vocabulary. तो ये सारी चीज़ों पर काम होता है। स्टेज परफॉर्मेंस के टाइम पे your posture, your walk,
right.
and then when I say walk, it's not only walk. With the walk, how your eyes are moving, how you're smiling, how your hands are moving, how your fingers are moving, how your waist is moving. Every small part we need to work on.
जैसे जो स्ट्रेस आता है, इसके बहुत काफ़ी स्ट्रेस होगा, एंक्शियसनेस होगी। So do we have something to deal with that stress? आप क्या उन्हें गाइड करते हैं कि वो जो एंक्शियसनेस है, कई लोगों को ऑडियंस को देख के एंक्शियसनेस होती है, कई लोगों को आपने पहले जिक्र किया कि आ, अकेले हैं तो कॉन्फिडेंट है, लेकिन जैसे ही दूसरों को देखते हैं तुरंत कंपेयर करते हैं और कंपेयर करके वो जो डीपर इनसिक्योरिटीज़ को ट्रिगर कर लेते हैं। कभी कोई बॉडी को लेके इनसिक्योरिटी है, कभी कोई मे बी लैंग्वेज को लेके इनसिक्योरिटी, इंटेलिजेंस विट को लेके इनसिक्योरिटी है, वो ट्रिगर हो जाती हैं कई बार। तो as an individual they are good, but the moment they see themselves in the group, that insecurities got fired up. So उसके लिए कुछ स्पेसिफिक है जो आप लोग सिखाते हैं how to deal with it?
So उसके लिए obviously there are few exercises, breathing exercise that I am not a, an, an expert. So we have uh, well-being experts who take care of this part.
Okay, you have experts.
They are always available on call.
Okay,
US में होता है ज़्यादातर ये कंपटीशन या फिर दूसरे कॉर्नर्स में होता है। So they are always, they make sure during this five days का कंपटीशन और टेन डेज का competition they are available. Also I think when we are working on their physical body, we keep showing them the best in that area. So जैसे इस बंदी की वॉक सबसे अच्छी है, फिलीपींस, मिसेस फिलीपींस की वॉक सबसे अच्छी है, तो हम उसको वो दिखाते रहेंगे and then we make sure कि उसके दिमाग में बैठ जाए मैं उसकी जैसी हूँ या उससे अच्छी हूँ।
nice,
देन अगर बॉडी लैंग्वेज में एक्स पर्सन अच्छा है तो हम तो उसके लिए हमें स्टडी करनी पड़ती है पहले। और कई बार ऐसा होता है कि पाँच साल में एक बेस्ट वॉक वाली निकलती है, फिर उसके टक्कर का जल्दी कोई आता नहीं है मार्केट में।
एक स्टैंडर्ड सेट करके देन वी वेट. तो हम उसी का ही Example दे के और उसी के इर्द गिर्द पूरी ट्रेनिंग डिज़ाइन करके, अगर मेरे ऊपर काम किया है फॉर Example मेंटोर्स ने और मुझे पता है कि मैं बेस्ट कैंडिडेट की वॉक देख रही हूँ और मुझे पता है मेरे स्ट्रेंथ यहाँ पर है, वो यहाँ यहाँ अच्छी है, टेक्निकलिटीज़ पूरी सिखा देते हैं, मैं यहाँ यहाँ अच्छी हूँ, ठीक है। वहाँ पे फिजिकल ट्रेनिंग देते टाइम ही हम काफ़ी हद तक कॉन्फिडेंस को बिल्ड कर लेते हैं। बट फिर लास्ट मोमेंट पे ट्रिगर्स होते ही हैं। To error is human, to fear is human. So most of the times I'm always there with the candidate during the international competition. I know what time what they go through. So मैं उनकी फाउंडेशन बन के खड़ी रहती हूँ। बाकी I make sure they do their breathing exercise every day. They, I keep talking to them. I keep giving them positive doses as much as possible. And then yeah, बाकी तो फिर उनकी जो will power होती है वो उनको तार ले जाती है।
So what is the importance of role model in this? Earlier you talked about Priyanka and all, और यहाँ पे भी कहीं ना कहीं आपको वो मॉडल करते होंगे जब आप वहाँ पे प्रेजेंट है, it gives positive encouragement. So in your career और when you see so many participants, what is the role, what is the importance of role model in your success? Is it necessary to have role model?
I don't know about others, I'll give my example.
Ji,
Priyanka Chopra has been my role model. Initially मैं इसलिए अट्रैक्ट हुई क्योंकि वो एक पैजेंट विनर थी, वो एक बहुत खूबसूरत ना होकर भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी रही।
सो ट्रू, यस।
तो ये सारी चीज़ें मुझे इनिशियली अट्रैक्ट की। उसके बाद जैसे जैसे मैं उनकी लाइफ में स्नीक इन करती गई और मैंने जब उनकी छोटी छोटी और छोटे छोटे क्या बोलते हैं फॉल्स देखे, फेलियर्स देखे, चैलेंजेस देखे, वहाँ पर मैं मेरे फॉल्स और मेरे फेलियर्स को कंपेयर करने लगी और मुझे मेरे फॉल्स और मेरे फेलियर्स बहुत छोटे लगने लगे, क्योंकि अब अगर मैं खुद को मेरी रोल मॉडल से कंपेयर कर रही हूँ और मैंने मेरा टारगेट वो रखा है तो वहाँ से मुझे हिम्मत मिलने लगी। तो यहाँ पे रोल मॉडल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, बिकॉज आप ब्लाइंडली उनको फॉलो करते हो, ब्लाइंडली फिर आपको सही गलत कुछ नहीं दिखता है। तो आई थिंक यहाँ पर बहुत ज़्यादा मेजर रोल प्ले करते हैं जब हम उनके चैलेंजेस देखते हैं और हमें लगता है कि नहीं मेरा तो चैलेंज कुछ भी नहीं, अगर मुझे वहाँ पहुँचना है तो वो बड़ा चैलेंज भी आ सकता है, जहाँ पर आपको अपनी कंट्री छोड़ के रातों रात यूएस जाके सेटल होना पड़े और फिर से वापस सब कुछ स्क्रैच से स्टार्ट करना पड़े। This is what Priyanka Chopra did.
Yes.
She left India, she left her career, she left Bollywood, she left everything what she made here in India by making India proud, by winning Miss World. और एक दिन उन्हें इंडिया ही छोड़ना पड़ा।
हाँ। वहाँ जा करके फिर से स्क्रैच से शुरू करके and
किया उन्होंने और बहुत अच्छा किया, और ऐसा किया कि आज हर इंडियन उनकी बात करता है।
so what is the role of spirituality in your success?
I think without spirituality, I wouldn't have been what I am today. It molded me. It gave me an immense power of acceptance. It took me through the darkest downs of the life. Even after, right now, spirituality के रास्ते पे चलने के बाद मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ऐसा रहा है कि कुछ बड़ा काम करने के लिए मुझे कोई बहाना या कोई रीज़न नहीं चाहिए। आप मोटिवेशन ढूंढते हो कोई बड़ा प्रोजेक्ट उठा, उठाने से पहले। हम, हम जनरली, मैं ढूंढती थी पहले, हम मोटिवेशन ढूंढते हैं कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट, बट स्पिरिचुअलिटी के रास्ते में चलने के बाद I just ask my inner self कि प्रोसेस में अगर मुझे मज़ा आएगा तो मैं वो काम करती हूँ, इररिस्पेक्टिव मी फीलिंग और मी विनिंग।
Right. Right. Wow.
और मुझे लगता है कि वो थॉट आना, मतलब मैं एक कावर्ड से एक बहुत स्ट्रेंथफुल पर्सनालिटी बनी हूँ स्पिरिचुअलिटी की वजह से, क्योंकि अगर मैं फेल भी हुई तो I am okay because I want to enjoy the journey. And again it's an ongoing process.
Yeah, it's a journey, yeah.
हाँ, इट्स अ जर्नी। अभी भी मुझे लगता है कि बस अभी शुरू किया है, बहुत देखना और बहुत एक्सपीरियंस करना बाकी है। और जितने भी गुरुओं के पास मैं गई हूँ, उन्होंने जब मैं उनसे पूछती हूँ कि अल्टीमेट क्या होता है या अब मैं कहाँ पर हूँ, कितना मुझे और आगे जाना है, तो वो हमेशा ये बोलते हैं कि हर इंसान की अपनी एक यूनिक जर्नी होती है स्पिरिचुअलिटी के रास्ते।
Perfect.
अगर आप मेडिटेट भी कर रहे हो तो आपकी फीलिंग्स और आपका एक्सपीरियंस बहुत यूनिक होगा।
Right.
मैं मेरे साथ वाली से नहीं पूछ सकती कि तुझे क्या फील हुआ, अच्छा मुझे ये फील हुआ। It has to be different because we all are different unique human beings. And more you embrace it, more you are graceful about it, more you'll experience it more.
So beautifully explained. I think um, in spirituality, many times we talk about the stages of life, or maybe stages of consciousness we can call. So one stage is victimhood. So, so many people are trapped in that consciousness where Blame और complain is their coping mechanisms, right?
<laughs>
So the one who is in stuck in victimhood consciousness, अब ये हमेशा अपनी लाइफ में फेलियर्स का जो रिजल्ट नहीं मिल रहे उसका हमेशा कोई ना कोई बाहरी एक्सटर्नल सोर्स ढूंढ रहा है जिसको वो ब्लेम कर सके, ठीक है।
So true.
And will find so many people around us जो लगातार ब्लेम ही उनकी लाइफ का कोपिंग मैकेनिज्म्स है कि मैं, मैं अपने बिजनेस में आगे इसलिए नहीं बढ़ रहा क्योंकि मार्केट ख़राब है, आ, कस्टमर समझता नहीं है मुझे, मैं नौकरी में इसलिए आगे नहीं बढ़ रहा क्योंकि बॉस ख़राब है मेरा, ऑफिस में पॉलिटिक्स है। तो सबसे पहले ये इमीडिएट एनवायरनमेंट को देखते हैं जिसको ब्लेम कर सकें, वो नहीं मिलता तो then they go for intangible things, luck, time, सितारे ख़राब हैं, कुंडली ख़राब है और शायद भगवान ही नहीं चाहता कि मैं सफल बनूं। सो उस लेवल तक लोग चले जाते हैं। फिर सेकंड स्टेज में जो लोग हैं कॉन्शियसनेस जिनकी थोड़ी सी इवॉल्व है, ये अवेयरनेस या फिर अचीवर कॉन्शियसनेस में है। यहाँ पे इंसान के अंदर ये अवेयरनेस है कि मैं अपनी डेस्टिनी क्रिएट कर सकता हूँ, I am not the product of my circumstances, I can create new circumstances, I can set my goal and I can achieve those goal. तो आप एक अचीवर कॉन्शियसनेस में हो, मगर इस स्टेज में भी प्रॉब्लम यह है कि आपकी हैप्पीनेस सोशल ब्लूप्रिंट से आती है। सोशल ब्लूप्रिंट है कि आप कितने कैसे कपड़े पहन रहे हो, कितना कमा रहे हो, कितने आपके घर हैं। तो your happiness is always conditional, it is always dependent on fulfilment of some external condition कि अगर ये हुई तो मैं खुश रहूँगा, अदरवाइज मैं खुश नहीं रहूँगा। तो अचीवर कॉन्शियसनेस में भी एक पॉइंट के बाद में ज़िंदगी लड़ाई जैसी लगने लगती है कि आप हर रोज़ लड़ रहे हो, स्ट्रगल कर रहे हो और बहुत वॉर चल रहा है जैसे। और फिर थर्ड स्टेज आती है surrender stage. Now surrender stage is you achieve, you are achieving in that stage, but you are not attached with the outcome. Okay, for you success is not coming from the social blueprint, your success is coming from alignment, that how much aligned I am with my purpose, with my true values, what I am doing is meaningful or not, is it creating impact, is it making difference? And then your difference, meaning, fulfillment, this becomes your priority. You enjoy, as you said, the, your, your journey is what you enjoy. Now you are, you will get more result in that stage. इस स्टेज में आप ज़्यादा एक्चुअली अचीव कर रहे होते हो बाकी स्टेजेस से, मगर यहाँ पे ज़िंदगी लड़ाई नहीं लगती, यहाँ पे खेल लगता है कि that's a play, it's not a war. And different चीज़ें आपके लिए मोटिवेशन का फैक्टर बन जाती हैं। और टॉप स्टेज है awakening. Awakening is the stage where awakening is like unity consciousness, that you are in oneness state, right?
Oh yeah.
तो it's, it's oneness, like, uh, so victimhood is like कि आप एक बोट में हो ओशन में और आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि समंदर की लहरें धीमी रहे, सूरज ज़्यादा तेज़ ना चमके, यस, हवा ना चले।
You try to control everything.
आप, आप ऐसी चीज़ों को कंट्रोल कर रहे हो जो आपके कंट्रोल में भी नहीं है।
अवेयरनेस में आपके पास में रोवर्स हैं और अब आप ओशन भले ही तेज़ है, हवा तेज़ है, लेकिन आप चप्पू चला रहे हो और जैसे तैसे करके अपनी डायरेक्शन में फिट होने की कोशिश कर रहे हो। सरेंडर में आपने ना वो फ्लैग, वो सेलिंग सेट कर दी है जिससे आप विंड की पावर को यूज़ करके एफर्टलेसली आप मूव कर रहे हो। और अवेकनिंग में आप, आप ही ओशन हो, आप ही बोट हो, आप ही सनलाइट हो।
Oneness.
That's, that unity consciousness आपके अंदर इवोक हो चुकी है, दैट वननेस की स्थिति आ गई है। सो आई थिंक जैसे मैंने काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पे इंटरव्यू किया, तो ज़्यादातर जो एक फुलफिलिंग वे में जो लोग सक्सेसफुल हो रहे हैं, mostly they are in surrender state. They were at one time in, कभी ज़िंदगी में विक्टिमहुड में भी रहे, कभी अचीवर में भी रहे, but they their consciousness kept evolving, उनकी कॉन्शियसनेस इवॉल्व होती रही। So when you said, I, I think you are in surrender right now, <laughs> right?
Oh wow.
That <laughs> that you are not, uh, attached with the outcome, you are enjoying your journey.
Oh wow.
So that's a beautiful place to be in. And, uh, awakening, maybe one day we unlock that stage.
Wow. Coming from you is a great compliment now.
<laughs> Yes.
It's a great thing. Amazing.
एक मिथ जो मुझे लगता है कि बाहर से लोगों को, जो लोग फैशन industry में हैं, लोगों को आई थिंक ये एक मिथ रहता है, they are more materialist, right? कि material and outer appearance and this is their value system. But यहाँ पे आप एक बिल्कुल एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव ऑडियंस को आप दे रहे हैं that it's not just about the external thing, that how much depth you have in your personality, that is also important.
Very important. और जब आप ग्लैमर और मटेरियल के वर्ल्ड के बीचों बीच बैठे हो, um, आपने खुद को बहुत पुश किया, आपने बहुत जद्दोजहद की, जैसे आपने बोला था first stage, victimhood stage.
Yes.
Victimhood stage ने आपको कितना पेन दिया है, अगर आप वो पेन को आइडेंटिफाई कर रहे हो और आपकी सोल में ग्रोथ की अर्ज है,
Right.
that's when you, um, you set yourself on a path where you are curious and you're trying to find an answer because you're not settling with that victimhood stage.
Right.
I have I have spent my most painful days in the past. When now I look back, I see days were fine. Days weren't bad. Compared to the recent situation sometimes we see in our business जो बहुत major downs आता है, कोई बात नहीं, ठीक है, business है, up and down आता है।
मतलब सिचुएशंस से ज़्यादा कोपिंग मैकेनिज्म सब बेटर हो गए शायद उस टाइम पे the way we were coping it that were not fine, right?
तो वही खुद को बाहर निकालने का अर्ज बोलो, या फिर शायद मैं अपने शब्दों में नहीं समझा पाऊँगी, बट सेटल कभी नहीं हुई वो पेन के साथ। इतना तो समझ रहा था कि हर चीज़ कंट्रोल करने में बहुत पेन है और जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा वो लिमिट के बाहर जाएगी। इतना अवेयरनेस तभी भी था कि हर चीज़ करने के पीछे रीज़न ढूंढ रही हूँ मैं, जो अगेन कहीं पे बहुत गलत लगता था। मोटिवेशन ढूंढ रही हूँ, रीज़न ढूंढ रही हूँ, कारण ढूंढ रही हूँ।
तो वो भी कहीं पे मुझे बहुत गलत लग रहा था, क्योंकि वो स्टेट में आप बहुत कभी-कभी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें एक्सक्लूड कर देते हो, नहीं ये नहीं करना है, जबकि वो बहुत ब्यूटीफुल होती है, बस just because you don't have a motivation to do it, you're excluding it. So now, as I said, that I've reached a stage where, um, if I feel like doing, I do it. I feel that I'll enjoy the process, I'll do it.
Good, lovely. So जो यंग वुमेन बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स हैं जो अभी अपना करियर बनाना चाहते हैं entrepreneurship में, क्या दो तीन चीज़ें उन्हें याद रखनी चाहिए या फिर सीखनी चाहिए बिजनेस में वुमेन बनने के लिए?
अगर किसी भी वुमेन, मैन, कोई यंगस्टर है, अगर वो ग्रो करना चाह रहा है, और काफ़ी लोग सोचते हैं कि अरे नहीं मैं स्पिरिचुअलिटी के रास्ते नहीं चल सकता, बट अगर आपको लगता है कि आप फिज़िकल एक्टिविटी भी कर रहे हो तो कहीं पे आप स्पिरिचुअलिटी के रास्ते पे हो, क्योंकि आप खुद को टाइम दे रहे हो। जहाँ पर आपने खुद पे काम करना स्टार्ट किया, खुद को टाइम देना स्टार्ट किया, ये आपका फर्स्ट स्टेप है टूवर्ड्स स्पिरिचुअलिटी।
तो
अगर वहाँ पर आप डिसिप्लिन होते जा रहे हो और अगर आप अपना 500% दे रहे हो, ये आपका सेकेंड स्टेप है towards spirituality.
True,
Because spirituality starts with you, ends with you. It is inside you. It's nowhere outside you. If you're spending time with yourself and if you're enjoying to be alone, that's another way of spirituality. So, अगर आप बोलोगे कि हम आने वाली फीमेल्स ग्रो जो ग्रो हो रही हैं एंटरप्रेन्योर जर्नी में, आपने थोड़ी देर पहले कहा कि खुद को टाइम देना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
राइट,
खुद को वैसे तो हम बोलते हैं कि it is very important to prioritize yourself, priority में आप टॉप में होने चाहिए, बट अगर वो बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशन है फीमेल्स को, तो मैं बोलती ही हूँ आपको टॉप में होना चाहिए। हमारी पेजेंट जर्नी में भी हम बोलते हैं कि आपको खुद को प्रायोरिटाइज करना है। It is okay to feel like a queen. It is okay to feel that world, world revolves around you. It is okay to feel that you deserve everything in this world. Again, that's what feminine energy is. That's how you will attract everything. But prioritizing yourself, giving yourself everything that you need is what that will keep you going long term on your entrepreneur journey or in any XYZ journey you are on. In your family journey, आप अपने बच्चे को लेके बहुत ज़्यादा ड्रीम्स रख रहे हो कि मुझे मेरे बच्चे को एथलीट बनाना है, स्पोर्ट्स पर्सन बनाना है, डॉक्टर बनाना है।
so true,
You have to understand yourself first. You have to give yourself that time. That's when you'll be able to do justice with him as well or her as well.
right.
So giving yourself enough time is start and end of all.
So true, यानी कि खुद पे काम करते रहें, that's it.
Quality time.
Quality time खुद के लिए निकालें, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और बिजनेस स्किल्स की टर्म्स पे अगर सोचें तो क्या स्किल्स पे काम करना चाहिए उन्हें?
हर एक पर्सनालिटी यूनिक होती है, सबके स्ट्रेंथ अलग होते हैं, सबके फ्लॉज अलग होते हैं, तो स्ट्रेंथ पे काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मैं तो बोलती हूँ, क्योंकि फ्लॉज पे तो आपकी इनसिक्योरिटी आपको काम कराती रहेगी।
जी।
अगर आप अपने स्ट्रेंथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसको आप उसी पे काम करते जाए, करते जाए, करते जाए, शायद वही आपको आगे, बहुत आगे पहुंचाएगी।
ओके,
वही आपकी यूनिकनेस है और आपकी यूनिकनेस ही आपको मार्केट में आउटस्टैंडिंग बनाती है।
आई थिंक वही कंपैरिजन से भी आपको दूर रखेगी।
और आपकी लाइफ का एग्जाम्पल एक हम ले सकते हैं।
जी।
आपका जो पैशन है, आपकी जो यूनिक स्किल्स है, वो आपने एज अ, बोलते हैं ना, आपने एज अ शौक की तरह लिया है। I think this whole podcast is a perfect example for it. And whatever I've heard, the way you have started from an age of 19.
Yes,
So you never worked with the plan of business. You were, you had identified your strength, you enjoyed your strength, and you started working on it. Same as what I did.
lovely. So it was amazing, uh, listening to you. Some very beautiful insights you shared. And now we will move to rapid fire. So now we are moving to rapid fire with Mohini. Uh, लोगों को नर्वस क्या ज़्यादा लगता है आपके अनुसार, रैम्प वॉक या फिर लाइव इंटरव्यू?
Live interview.
आपकी entrepreneurship जर्नी का सबसे फनी या unexpected twist?
Kept working for years. वो दिन के लिए काम कर रही थी जब मिसेस वर्ल्ड का क्राउन इंडिया में आएगा, मिसेस वर्ल्ड का क्राउन, और उसके पीछे आई थिंक आठ साल मैंने अपना सब कुछ लगा दिया। The moment I won this that crown, next moment I started feeling empty.
हाँ। <laughs>
No doubt वो मोमेंट पे I was crying and I was happy. वो moment was fulfilling, I was happiest I would say. Next moment I had this question, what next?
Beauty industry के बारे में एक ऐसा मिथ जो आप तोड़ना चाहती हैं?
कि ब्यूटी सिर्फ आउटर है और इंटरनल नहीं है। आउटर ब्यूटी तभी आएगी जब इंटरनली ब्यूटीफुल हो।
एक सक्सेसफुल वुमेन लीडर में सबसे इम्पोर्टेंट क्वालिटी क्या होती है आपकी राय में?
मुझे लगता है कि एक सक्सेसफुल वुमन एंटरप्रेन्योर में एक डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी होनी बहुत ज़रूरी है, बिकॉज वही फीमेल का सबसे बड़ा स्ट्रेंथ है और वही उसको मेल से अलग बनाता है एंटरप्रेन्योर फील्ड में।
अगर आपको एक दिन के लिए किसी सेलिब्रिटी का इंस्टाग्राम हैंडल संभालना हो तो वो कौन सा सेलिब्रिटी होगा और आप उसके अकाउंट पर क्या पोस्ट करेंगे?
I would like to have Elon Musk account.
<laughs>
आगे मुझे कोई बोलने की जरूरत ही नहीं है।
लवली। inner peace और आउटर अचीवमेंट्स में आपका क्या पर्सपेक्टिव है?
It has a very proportionate correlation and it needs to have. आपकी पूरी लाइफ में बहुत ही प्रोपोर्शन कोरिलेशन होना चाहिए inner peace और आउटर अचीवमेंट्स में। अगर आपका आउटर अचीवमेंट ज़्यादा होने लगा और inner peace कम होने लगा, जो अक्सर हमारे साथ होता है, वहाँ पे हमारी लाइफ में इम्बैलेंस आना शुरू हो जाता है।
अगर आपको एक सुपर पावर मिले तो वो क्या होगी और क्यों?
I think I would like to understand the whole concept of quantum physics, tap <laughs> the untouched power of nothingness so that I can feel like a god.
<laughs> आ, आपका टाइम ट्रेवल का सपना है क्वेश्चन मार्क, आप कौन से युग में जाना चाहेंगे अगर ये पॉसिबल हो तो?
है, और I think शायद मैं महाभारत के युग में जाके सारा नॉलेज एब्जॉर्ब करके आना चाहूँगी।
बचपन से लेकर अब तक का आपका सबसे यादगार लम्हा?
दिल से कह रही हूँ कि हर वो लम्हा जो मैं मेरी मॉम के साथ गुजारती हूँ वो मेरे लिए बहुत स्पेशल।
फटाफट चूज कीजिए, साड़ी या gown for gala event?
Gown.
Daily diary writing या quick digital notes?
Daily diary writing.
Large social gatherings या कोजी कॉफी डेट?
फिलहाल के लिए तो cozy coffee date.
Morning yoga session या इवनिंग वॉक?
Morning yoga session.
एक ऐसा पर्सन जो आपको इंस्पायर करता है?
Priyanka Chopra, as I said.
एक वुमेन को अपनी पोटेंशियल अनलॉक करने के लिए टॉप थ्री सीक्रेट्स क्या होने चाहिए?
उसकी दुनिया में, उसके बबल में वही क्वीन होनी चाहिए, वही टॉप नॉच पावर होनी चाहिए, एक ये। दूसरा, उसको ट्रस्ट होना चाहिए that anyone and everyone can work for her और can work in her favour. वो ट्रस्ट यूनिवर्स पे और अपने सराउंडिंग पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Third, action, no fear to action.
ऐसे दो माइंडसेट जो वुमेन को लेने की ज़रूरत है आज के ज़माने में।
To accept the insecurity and flaws that we have. सबसे पहला प्रॉब्लम तो ये है कि औरत को सबसे पहले अपनी कमी दिखती है और उसके बाद उसके स्ट्रेंथ दिखते हैं। तो मैं ये नहीं बोलूँगी कि अपने स्ट्रेंथ पे फोकस करो, मैं ये कहूँगी कि कमी दिख रही है तो उसको एक्सेप्ट करो। तो एक ये माइंड शिफ्ट ज़रूरी है। दूसरा माइंड शिफ्ट ये है कि अगर कोई बहुत आगे बढ़ गया है तो उसकी कैपेबिलिटी को और उसकी सक्सेस का उसको क्रेडिट दो, क्योंकि काफ़ी फीमेल्स ये दूसरी फीमेल्स के साथ नहीं कर पाती।
ओके, so final message before we wrap up, any final message that you want to give to our audience?
Entrepreneurial journey has been very beautiful, very fulfilling, and it has given me everything that I wanted in my life, only because the whole journey is surrounded around me and my purpose. My purpose has always been to fulfill myself and my soul.
मैं जब तक बाहर मतलब बाहर के रीजंस के पीछे भागती रही, मोटिवेशन के पीछे भागती रही कि इस कारण की मुझ वजह से मुझे ये करना, उस कारण, तब तक मुझे ज़्यादा चैलेंजेस आए। तो आई थिंक अगर आप खुद को सेट कर रहे हो अपने जर्नी पे, तो आप इंटरनल पर्पस ढूंढो कि आपकी सोल क्या चाहती है, आपका दिल क्या चाहता है, आपका मन क्या चाहता है और आप क्या करना एंजॉय करते हो। I think then there is no looking back.